आम काचार किस तरीके से त्यार होता है, कितना उसमें तेल डलता है, तेल गरम होता है या ठंडा डलता है, मुकमल गाइड करने वालो हूँ आज की रेस्पी में, तो जोते देखिएगा इसके अंदर में ये आम डाल दें, इसके अंदर टाल दें, साट ग्राम एक किलो में जाएगा, डाल दिया, अब इसको चिद्री के से मिक्स कर लें, शिकाय नहीं मैं, इसे मैं शामिल करते हैं, बिस्मिल्लाइरामानि रहें, कितना शामिल करते हैं, अभी आपको बताता हूँ, ये किलो का फार्फुला बता रहा हूँ, ये सब सो गाइल बस्ता डाहिल है, बिस्मिल्लाइरामानि रहीम, असलाम अलेकूं वेवर, मैं हूँ शेफ रिजवान और आप देख रहे हैं, बाबा फूड रार से, लसूडे का चार किस तरीके से डलता है, सबस मर्च का चार किस तरीके से डलता है, वो मैंने पहले आपको तरीका बताया, मैं अपने टीम से कहुँगा, उसका लिंक डेंगे और आई बतन में भी देंगे, और जो न्यू देखने वाले हैं, वो भी देख लेंगे, और मेरे चैनल को न्यू देखने वाले सबस्क्राइब भी कर लेंगे, ताके नोट्टिकेशन आपको मिलता रहे है, गंटी तेल डलता है, तेल गरम होता है या ठंडा डलता है, मुकमल गाइड करने वाला हूँ आज की रेस्पी में, तो जो से देखिएगा एक किलो मैंने आम लिए जब मैंने यह आम लेके इसको गटवाए तो इसके अनुसे गुठले वगारा जो रिमूव की तो यह कम बच गए, फिर मैंने नो किलो पूरा कर लिया एक किलो का फार्मूला गुठले रिमूव करके फिर एक किलो पूरे किये एक किलो इसमें डाल दें कोई मसला नहीं है हाफ टेबल स्पून, साट नमक शामिल कर दें इस तरह यह देखे, हाफ टेबल स्पून से जएदा हाँ भ스र्दी इस तरह बठाव टेबल स्पून, हल्दी ठीक हो गया, अब मैंने इसको जार में नहीं रखना बरतन में नहीं लुछना हैं मैंने टोकरी में रखना इस तरह भरा हुऊ हो टेबल स्पून, हल्दी, इसके उम्पर डाल दें इस तरीके से। डाल दें हैं, आप अब आप इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर तें इस तरीके से। यह समारां मैं लगाूं यह देखें। अब इसको मिक्स करने के बाद मैंने इस तरह की एक बारीक सुराखों वाली टोकरी ले ली ठीक हो गया अब मैंने इसको जार में नी रखना ये बरतन में नी रखना बॉल में नी रखना मैंने टोकरी में मैं क्यों रखना है है अब मैं इसके ओपर मलमल का कपड़ा दे के ओपर चात्पे धूब में रखके आ जाँगा 8 से 10 गंटे के लिए इसका जितना भी वाटर होगा जितनी भी इसके अंदर पानी होगा हाँ वो इसका रिमूव करना है हमने मैंने आपको कई दफ़ा कहा अचार के अंदर पानी जहर का काम करता है पानी हमने इसका हटाना है बिलकुल पहले मैंने इसको आप जब मैंने लिये इसको मैंने थाबित को वाश किया कटन तो बाद आप ने तो लग जाना मैंने पहले इसको साबित आम को धो लिया धोने के बाद इसको मैंने काटा आप इस तरह कीजिएगा पानी नहीं होना चाहिए अब मैं इसके पर मलमल का कफड़ा दे के आठ से दस गंटे के लिए धूमे दूब में रखने के बाद इनका जो हल्दी और नमक लगा के इनका जो वाटर था वो निचे ड्रेन होता रहा और ये सॉफ्ट हो गये देखें इनका मकसद होता है इसको दूब में रखने का अकड़ाओ भी खतम हो गया इसका अब मैं आपको जो हैना दो चार मुझे कमेंट आई होए थे पूछ रहे थे कि आप आईल जो हैना पका के डालते हैं या कच्छा डालते हैं आचार में जितनी पहले रेस्पी दिए आज से पहले जितनी रेस्पी दिए उनमें मैंने आईल को गरम नहीं किया आईल को मैंने पकाया नहीं है मैंने इसके अंदर इस तरह ही डाल दिया अचार में आईल कुछ अचार हैं जो जब मैं उनको गरम करूंगा आईल को तो मैं आपको बताऊंगा और दूसरा मुझसे ये पूछा जा रहा था कि आप कुछ चीजें जो है न ये थाबित डालते हैं कुछ को आप दरदरा सा कोट लेते हैं इसकी क्या वज़ा है उसकी वज़ा मैं बताता हूँ हमें कलवंजी राई और मेथी दाना ये तीनों चीजें कड़वी होती है हमें अचार खटा चाहिए कड़वा नहीं चाहिए इसलिए मैं जितना मुझे खटा चाहिए उस हिसाब से मैं इसको जो है वो ग्राइंड कर लेता हूँ और अगर मैं सारे को ग्राइंड कर लो पोडर फार्म में मैं डालू तो हमारा चार कड़वा हो जाएगा कटड़ तरह जाना घ्तै की तरफ लेकर जाना है याँ मेरी बात फार्मुला समझा गया इसलिए दर्द्रा को पुटड़ा तेनुचीजएं राहीदाना मेथ्रे और कलवंजी यह तीनोचीजे ने कड़ोंगी है अगर अगर आप इनको साब को ग्राइंड करके या मोटा दर्दरा डालेंगे तो आपका चार कड़वे की तरफ चला जाएगा हमने कड़वे की तरफ लेकर नहीं जाना हमने खटे की तरफ लेकर जाना है जितना मुझे खटा चाहिए होता है उतना मैंने इसको दर्दरा पीस लिया बकाय थाविट डाल दिया इसका इसकी रेस्टि मैंने आपको चार के मिसाले की दी हुई है एक किलो में साट ग्राम लगेगा उसका लिंक डिस्क्रिप्षिन में भी आ जाएगा आई बटन में भी आ जाएगा पता जिए एक किस चार में ये मिसाले यूज हो सकता है मर्च का है, लसूरे का है, आम का है जितनी भी चीज़ें के चार डलते हैं ये उसमें यूज़ हो सकता है और मेरे इलाके के हिसाब से इसका रेट 120 रुपे पाऊ है अगर आप कारोबार करना चाहते हैं तो ये भी आपको मैंने बता दिया ठीक है, इसको इस तरीके से इस तरह का एक जार ले लें दूसरी बात भी मैं आपको बताता हूँ अब तसलिश समझें, इसके अंदर मैं ये आम डाल दें बिसमिल्लाइलामारे जार आम डाल दें, अब कुछ लोगों की मुझे काल आ जाती है, वो ये कहते हैं या पिर इस डटकन को ऐसे ऐसे रखना है, कुछ दिन इसके अंदर ये जो ताजे आम होते हैं इसके अंदर ये जो ना, इसकी गैस बन जाती है आईल की और आम की, इसकी वज़ा से आपका जो अचार का जो आईल है ये उपर से रिमूव हो जाता है, आप समझते हैं खराब हो गया है एक किलो का जो मैंने इसकी रैस्पी दी हुई है और मैं अपने टीम से कह रहा हूँ, उसका लिंग डालो डिस्क्रिप्शन में आई बटन में मैं ये इसके अंदर डाल दें, 60 ग्राम एक किलो में जाएगा, डाल दिया अब इसको अच्छी तरह के से मिक्स कर लें, ये देखें तमाम अचारों में आईल उपर आ जाता है, किसलफ आपके चार में आजाता है ये जब आपका अचार डिप हो जाए, अच्छी तरह के से डिप हो जाए ना, अचार नचे डूब जाता है तेल में उतना आप डाल लें वैरी सेंपल, ये मेरे ऱपर सिरका है, वाइट सिरका, ये देखें इसके साथ की बोटल है मेरे पास कि यहां सब्सक्राइब कुछ को यह दो हैं। आप आप इसको एर टाइट नहीं करना जब आप एंडर गैस बन जाएगी आठ से दस दिन बारहे दिन सिर्फ एर टाइट नहीं करना अपने बात में कर देना है और इसके आयल उपर होना चाहिए और इसको हलका सा ऐसे रख देना है डगंगो या वेको ऐसे इसको ऐसे जब आप बंद करेंगे फिर इसके अंडर गैस बंदी आ हर चीज मैंने clear करके बता दी, इसके साथ की शीशी बजार से मिल जाती है, इसके साथ की मिल जाती है, अपना जो भी आप फूड का नाम रखें, उसकी यहाँ पे जो है ना, वो स्टीकल बन जाती है लेबल लगाएं, मारकेटिंग करें डिजिटल मारकेटिंग करें, मारकेट में निकलें, बजारों में तो बहुत महंगा यह चार मिलता है, धाई सो रुपे दे शीशी मिल दी यह पावी नहीं होंदा डेट सो ग्राम, दो सो ग्राम इसमें अगता है आप अपने हिसाब से, अपने इलाके के को सेट किया करें, साब कुछ देखा करें मिसाले करा मैंने आपको बता दीया जिस कॉالटी का मैंने बनाया यह 120 रुपे पाव है हलकी कॉالटी का भी मिलता है, 90 रुपे पाव बहुती दाप देने वह अच्छा क्उالटी या नहीं होता सब्सक्राइब भी करें लेकिन पहले शेयर करें जब आप शेयर करेंगे किसी बेरोजगार अफराद तक मेरा पेगाम पहुंचेगा और साथ घंटी का बटल आजमी दबा दिया करें उसकी बज़ा ये है कि मेरी आने वाली हर नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पे बिल जाए फेस्बुक पे हमारा पेज है उसको लाइक किया करें इस्टागराम पे हमें फालो किया करें दौाओं में याद रखा करें मुझे और मेरे टीम को अजाज़त देजिए अल्ला आफिस